हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने legal चैनल soch Par prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं एक लेटेस्ट judgement की बात करने वाला हूं जो कि अभी 26/7/2022 यानी 26 जुलाई को ही आया है। अब दोस्तों ये जो judgement है इसमें काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिलेगा क्योंकि आपके मैट्रिमोनियल केसेज में मल्टीपल लिटिगेशंस होते हैं। कई बार ऐसे भी होता है हमारे मन में कई सारे सवाल उठते हैं, जैसे कि अगर डाइवोर्स हो जाएगा तो क्या मेरा 498 खत्म हो जाएगा, या अगर मेरा डीवी खत्म हो जाएगा तो सेम एलिगेशन थे तो क्या मेरा 498 भी खत्म हो जाएगा। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस आप लोगों के मन में उठ सकते हैं। तो इन्हीं क्वेश्चंस पर आज का ये वीडियो है एक लेटेस्ट judgement के साथ। साथ ही वो लोग जो कि मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स के दौरान विदेशों में चले जाते हैं उनके लिए भी वीडियो बहुत काम आएगी, क्योंकि उनके भी कई सवाल होते हैं कि सर अगर मैं वहां पे बाहर रह रहा हूं और यहाँ पे मेरे खिलाफ 498 हो जाए और अगर मैं उसमें नहीं आ पाता हूं तो क्या होगा। तो ऐसे लोग जो बाहर जाके बस गए हैं उनके लिए भी वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों हर वीडियो से, हर judgement से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। हो सकता है बहुत सारे judgement ऐसे होते हैं जो हमारे मामले में फिट नहीं बैठते, लेकिन ये गारंटेड है कि सीखने को जरूर कुछ ना कुछ मिलेगा। इसीलिए कहते भी हैं कि एक लॉ स्टूडेंट और एक वकील जो है वो हमेशा स्टूडेंट ही रहता है क्योंकि वो हर पल सीखता है। इसी तरह से आम पब्लिक भी अगर लॉ से जुड़ती है तो वो जितना पढ़ ले उतना कमी है। तो दोस्तों वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा। यदि आपने अभी तक भी हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर दें, क्योंकि इस चैनल पर इस प्रकार की जानकारी मैं निरंतर आपके लिए लाता रहता हूं। दोस्तों मामला ये ऐसा था कि हस्बैंड और वाइफ का डिस्प्यूट था और वाइफ ने कहा कि हस्बैंड ने मेरे को मारपीट करके पर्टिकुलर तारीख को घर से बाहर निकाल दिया और उसके पश्चात वो जो है दुबई चला गया। और ये कहते हुए जो वाइफ थी उसने इंडिया में 498 और 406 में एक fir दर्ज करवा दी। अब दोस्तों जो हस्बैंड है, हस्बैंड अपनी तरफ से Quashing में आया। अब उसने Quashing का ग्राउंड क्या बनाया, उसने ये कहा कि दुबई में उन दोनों के बीच में लिटिगेशन ऑलरेडी चल रहा है, शारजा कोर्ट यूएई में उनके बीच में लिटिगेशन चल रहा है और जब वहां पे लिटिगेशन चल रहा है, डाइवोर्स वगैरह की प्रक्रिया उनकी चल रही है, तो फिर यहां पर ये 498A और 406 करना नहीं बनता है। यहां पर दोस्तों कोर्ट ने कहा कि यदि आपके यूएई में मामले चल भी रहे हैं तो वो सिविल नेचर के मामले हैं, डाइवोर्स और आरसीआर जो होता है वो सिविल नेचर का मामला होता है। यहां जो आपका 498 दर्ज है ये क्रिमिनल नेचर का मामला है, जिसमें कि आपको पनिश कराने के लिए, आपके द्वारा किए गए कृत्य के लिए आपको पनिश कराने के लिए मामला डाला गया है। तो इसका उनसे डायरेक्टली कोई लिंक नहीं है कि अगर वो मामले वहां चल रहे हैं तो ये मामला यहां नहीं चल सकता, इसलिए आपकी बात में कोई भी मेरिट नहीं है। सेकेंडली, रिकॉर्ड से यह भी पता चला कि जो व्यक्ति है वो ट्रायल में भी नहीं आया, मतलब 498 का ट्रायल चल रहा होगा यहाँ पर और उसमें डेट्स लग रही होंगी, उसमें हस्बैंड नहीं आया because वो दुबई में रह रहा था। अब हुआ क्या, यहाँ पे ट्रायल चलता रहा, जब वो नहीं आया नहीं आया तो उसके खिलाफ वारंट वगैरह इशू हो गया और उसको एब्सकॉन्डर घोषित कर दिया गया। तो यहाँ पर कोर्ट ने एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात कही कि यदि आप किसी मामले में एब्सकॉन्डर हैं और आपके खिलाफ कोई अरेस्ट वारंट इशू हो रखा है तो ऐसे में आप किसी भी प्रकार के Quashing के रिलीफ के अधिकारी नहीं है। ये अकेला ग्राउंड ही केवल इस पिटीशन को खारिज करने के लिए पर्याप्त है।
और इस प्रकार से इस मामले में Quashing नहीं की गई। दोस्तों आप समझ गए होंगे कि यदि आप डेट्स पे नहीं जा रहे हैं ये ग्राउंड लेते हुए कि आप विदेश में रह रहे हैं तो आपको प्रॉब्लम होनी तय है, आपको एब्सकॉन्डर घोषित कर दिया जाएगा। हो सकता है आपके मामले में कुर्की के आदेश भी जारी हो जाएं और आपका अरेस्ट वारंट भी इशू हो जाएगा। और कई बार ऐसा भी हो सकता है कि आप जब इंडिया आए तो आपकी एयरपोर्ट पर अरेस्टिंग हो जाए, आपका पासपोर्ट भी सीज हो सकता है, उसके बाद बहुत कुछ हो सकता है। तो अगर आप बाहर हैं तो पैरेलली आपको इस मामले को भी साथ साथ डील करना पड़ेगा और Quashing जरूरी नहीं है, हो जाए। दोस्तों इंपॉर्टेंट judgement है, इस judgement का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाके आप पूरे मामले को जान सकते हैं, पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में नई legal जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.